ओम शांति। ओरिजिनल डेट है 9 अक्टूबर 1987। आज की वाणी का सार है अलौकिक राज्य दरबार का समाचार। अलौकिक राज्य दरबार का समाचार। बाबा अपनी अलौकिक राज्य दरबार को देख रहे हैं। हम सब राजे बच्चे हैं ना बाबा के। बाबा अपने सभी राजे बच्चों को देख रहे हैं जो इस समय स्वराज अधिकारी हैं और कल विश्व राज अधिकारी बनने वाले हैं। तो बाबा हर एक बच्चे में क्या विशेषताएं देख रहे हैं, चलिए वो समाचार बाबा से सुनते हैं। तो सभी बैठ जाएं अपनी अलौकिक स्वराज अधिकारी अवस्था में। आज बाप दादा अपने स्वराज्य अधिकारी बच्चों की राज्य दरबार देख रहे हैं। ये संगम युग की निराली श्रेष्ठ शान वाली अलौकिक दरबार सारे कल्प में न्यारी और अति प्यारी है। इस राज्य सभा की रूहानी रौनक, रूहानी कमल आसन, रूहानी ताज और तिलक, चेहरे की चमक, स्थिति के श्रेष्ठ स्मृति के वायुमंडल में अलौकिक खुशबू, अति रमणीक, अति आकर्षित करने वाली है। ऐसी सभा को देख बाप दादा हर एक राज्य अधिकारी आत्मा को देख हर्षित हो रहे हैं। कितनी बड़ी दरबार है। हर एक ब्राह्मण बच्चा स्वराज अधिकारी है। तो कितने ब्राह्मण बच्चे हैं, तो जैसे पूरी दरबार है स्वराज अधिकारी बच्चों की। और हर एक स्वराज अधिकारी बच्चे में क्या निशानियां हैं? रूहानी रौनक, रूहानी कमलासन, रूहानी ताज और तिलक, चेहरे की चमक, स्थिति के श्रेष्ठ स्मृति के वायुमंडल में अलौकिक खुशबू।
ये इस रूहानी राज दरबार की एक एक ब्राह्मण आत्मा की निशानियां हैं। और बाबा आज हम सभी ब्राह्मण बच्चों को देख रहे हैं। तो बाबा कहते हैं, हर एक ब्राह्मण बच्चा स्वराज अधिकारी है। तो कितने ब्राह्मण बच्चे हैं? सभी ब्राह्मणों की दरबार इकट्ठी करो तो कितनी बड़ी राज दरबार हो जाएगी। सारे विश्व में ब्राह्मण बच्चे सभी है ना हर स्थान पर है। अगर सभी ब्राह्मण बच्चे इकट्ठे हो जाएं तो कितनी बड़ी राज दरबार हो जाएगी। इतनी बड़ी राज्य दरबार किसी भी युग में नहीं होती। यही संगम युग की विशेषता है जो ऊंचे ते ऊंचे बाप के सर्व बच्चे स्वराज अधिकारी बनते हैं। इतने सारे राजाओं की सभा कभी देखी है एक साथ? तो बाबा कहते ऊंचे ते ऊंचे बाबा के इतने सारे बच्चे सब स्वराज अधिकारी इकट्ठे बैठे, ये संगम युग की ही विशेषता है। वैसे लौकिक परिवार में हर एक बाप बच्चों को कहते हैं कि ये मेरा बच्चा राजा बेटा है। वह इच्छा रखते हैं कि मेरा हर एक बच्चा राजा बने, लेकिन सभी बच्चे राजा बन ही नहीं सकते। लौकिक रीति से तो ये पॉसिबल नहीं है। ये कहावत परमात्मा बाप की कॉपी की है, क्योंकि बाबा की डायरेक्ट संतान ब्रह्मा मुख वंशावली ब्राह्मण इस समय हर एक राजा बच्चा है, हर एक बच्चा स्वराज अधिकारी है। इसलिए जो लौकिक रीति से भी कहते ना मेरा राजा बच्चा, ये परमात्मा बाप की कॉपी की है। इस समय बाप दादा के सब बच्चे राजयोगी अर्थात स्व के राजे नंबरवार जरूर हैं, लेकिन हैं सभी राजयोगी, प्रजा योगी कोई नहीं है।
तो बाप दादा के सब बच्चे राजयोगी अर्थात स्व के राजे, है ना? तो प्रजा योगी कोई नहीं है, ऐसा राजयोगी के दरबार इस समय लगती है। तो बाप दादा बेहद की राज्य सभा देख रहे थे। सभी अपने को स्वराज अधिकारी समझते हो ना? बाबा ने तो टाइटल दे दिया, लेकिन फिर बाबा बच्चों को पूछते, सभी अपने को स्वराज अधिकारी समझते हो ना? नए नए आए हुए बच्चे राज्य अधिकारी हो व अभी बनना है। क्या समझते हो भाई नए बच्चों, है ना? आए अभी हैं लेकिन बन तो गए ना ऊंचे ऊंचे ते ऊंचे बाबा के बच्चे। तो क्या समझते हो, हम स्वराज अधिकारी हैं या समझते हैं अभी बनना है? स्वराज्य अर्थात क्या? स्वराज्य अर्थात आत्मा अपने इंद्रियों और सूक्ष्म इंद्रियों पर, कर्मेंद्रियों और सूक्ष्म इंद्रियों दोनों पर राज्य करे। आँख, कान, नाक, मुंह, त्वचा भी आत्मा के अधीन है और मन, बुद्धि, संस्कार भी आत्मा के अधीन है। ऐसी आत्मा जिसका राज्य अपनी स्थूल कर्मेंद्रियों पर भी है और मन, बुद्धि, संस्कार पर भी है, ऐसी आत्मा को कहेंगे स्वराज अधिकारी आत्मा। तो क्या कहते हैं बच्चे जो अभी अभी नए आए हैं, स्वराज अधिकारी हैं या बनना है? नए नए हैं तो मिलना जुलना सीख रहे हैं। अव्यक्त बाप की अव्यक्त बातें समझने की भी आदत पड़ती जाएगी, है ना? कई बार कहते हैं हमें बाबा की बातें नहीं समझ आती, तो किसी से भी मेल जोल बढ़ता है ना, तो उनकी बातें, उनके इशारे, है ना, उनके हाव भाव सब समझ आने लगते हैं। तो बाबा कहते हैं अव्यक्त बाप के बच्चे तो हैं, अब धीरे धीरे बातें समझ में आने लगेंगी बाबा की। फिर भी इस भाग्य को अभी से ही समय पर ज़्यादा समझेंगे, अभी से भी समय पर ज़्यादा समझेंगे कि हम सभी आत्माएं कितनी भाग्यवान हैं। हैं तो भाग्यवान, पर समझ में धीरे धीरे आता है। भगवान के बनते हैं तो पहले ही दिन से हमारे भाग्य का सितारा ऊंचे गगन में चमकने लगता है, लेकिन धीरे धीरे बुद्धि में ये बात धारण होती है कि मैं पद्मा पदम भाग्यवान आत्मा हूँ।
तो बाप दादा सुना रहे थे क्या? अलौकिक राज्य दरबार का समाचार। सभी बच्चों के विशेष ताज और चेहरे की चमक के ऊपर न चाहते भी अटेंशन जा रहा था। जो स्वराज अधिकारी बच्चे हैं उनके सबके ताज पर बाबा का अटेंशन जा रहा था और विशेष चेहरे की चमक पर। अब जो ऐसी स्वराज अधिकारी आत्माएं हैं जिनका अपनी स्थूल और सूक्ष्म सभी कर्मेंद्रियों पर राज है, उनका ताज क्या होगा? पवित्रता का ताज। पवित्रता की ताजधारी आत्माएं ही ऐसी स्वराज अधिकारी होती हैं। और उनके चेहरे की चमक कैसी होगी, सुनते हैं बाबा से। ताज ब्राह्मण जीवन की विशेषता पवित्रता का ही सूचक है। चेहरे की चमक रूहानी स्थिति में स्थित रहने की रूहानियत की चमक है। तो जो पवित्रता के ताजधारी है और जो आत्माएं सदा रूहानी स्थिति में स्थित है, ऐसी ही आत्माएं ही स्वराज अधिकारी होती हैं। तो उनके चेहरे की चमक क्या है? रूहानी स्थिति में सदा स्थित रहने की अवस्था। और ताज क्या है? प्योरिटी का ताज। साधारण रीति से भी किसी भी व्यक्ति को देखेंगे तो सबसे पहले दृष्टि चेहरे तरफ हो जाएगी। तो ऐसी जो स्वराज अधिकारी आत्माएं हैं उनमें सबसे पहले नज़र क्या आता है कि इनकी स्थिति सदा रूहानी रहती है। किसका अपनी कर्मेंद्रियों या सूक्ष्म इंद्रियों पर कितना राज है वो तो दिखाई नहीं देता ना बिल्कुल प्रत्यक्ष। लेकिन जब भी किसी से मिलते हैं तो सबसे पहली क्या बात है जो सामने वाले को नज़र आती है कि इनकी स्थिति बिल्कुल सदा रूहानी है। तो रूहानी स्थिति में स्थित रहने की रूहानियत की चमक, उस पर सबका ध्यान सबसे पहले जाता है। और प्योरिटी का ताज बिल्कुल साफ नज़र आता है, पवित्रता की चमक वो भी नज़र आती है। तो बाबा कहते हैं साधारण रीति से भी किसी भी व्यक्ति को देखेंगे तो सबसे पहले दृष्टि चेहरे तरफ हो जाएगी। तो ऐसी आत्मा का चेहरा क्या है? उनकी रूहानियत की स्थिति।
ये चेहरा ही वृत्ति और स्थिति का दर्पण है। तो बाप दादा देख रहे थे कि चमक तो सभी में थी, बाबा के सभी बच्चों में रूहानियत की चमक तो थी, लेकिन एक थे सदा रूहानियत की स्थिति में स्थित रहने वाले, दूसरे थे प्रयत्न कर कर स्थित रहने वाले। अर्थात एक थे सहज योगी, दूसरे थे पुरुषार्थ से योगी। दोनों की चमक में अंतर रहा। उनकी नेचुरल ब्यूटी थी और दूसरों की पुरुषार्थ द्वारा ब्यूटी थी। जिसकी पुरुषार्थ द्वारा ब्यूटी होती है उसको हमेशा चिंता लगी रहती है, कोई मुझे बिना मेकअप के ना देख ले। और जिसकी नेचुरल ब्यूटी होती है वो तो दिन सारे निश्चिंत रहते हैं। ऐसे ही बाबा कहते एक थे जो पुरुषार्थ कर कर रूहानियत में स्थित होते और दूसरे जो सदा रूहानियत की अवस्था में रहते। जैसे आजकल भी मेकअप करके ब्यूटीफुल बनते हैं ना, नेचुरल ब्यूटी की चमक सदा एक रस रहती है और दूसरी ब्यूटी कभी बहुत अच्छी और कभी परसेंटेज में रहती है, है ना। कभी तो मेकअप बहुत अच्छा किया है, अटेंशन दिया है तो मेकअप बहुत अच्छा है, कभी इतना अटेंशन नहीं दिया <coughs> तो इतनी ब्यूटी नहीं है। तो पुरुषार्थ से रूहानियत में स्थित होने वाले की अवस्था एक रस नहीं रहती। तो बाबा कहते एक जैसी एक रस नहीं रहती। तो सदा सहज योगी स्वतः योगी स्थिति नंबर वन स्वराज अधिकारी बनाती है। जब सभी बच्चों का वायदा है ब्राह्मण जीवन अर्थात एक बाप ही संसार है, वह एक बाप दूसरा न कोई। जब संसार ही बाप है, दूसरा कोई है ही नहीं, तो स्वतः ही सहज ही योगी स्थिति सदा रहेगी ना। बाबा ने क्या कहा, अंडरलाइन किया? ब्राह्मण बच, सभी बच्चों का वायदा है। वायदा किया है ये? क्या वायदा है सभी बच्चों का? ब्राह्मण जीवन अर्थात एक बाप ही संसार है।
ब्राह्मण बनना माना देह सहित देह के सर्व संबंधों धर्मों को भूल एक बाप का बन जाना। ब्राह्मण जीवन अर्थात ही एक बाप ही संसार है, ऐसा वायदा किया है ना। जब ऐसा वायदा कर लिया, एक बाप ही संसार है। एक संसार में क्या होता है? संबंध होती है और प्राप्तियां होती हैं। तो जब सर्व संबंध बाबा से हैं, सर्व प्राप्तियां बाबा से हैं, दूसरा कोई है ही नहीं, तो फिर बाबा कहते तो स्वतः और सहज योगी स्थिति सदा रहेगी ना, क्योंकि जब दूसरा कोई है ही नहीं तो बुद्धि जाएगी कहाँ। मान लो किसी के घर में चार लोग हैं, उस बच्चे का संसार ही वो चार आत्माएं हैं, तो बुद्धि और कहाँ जाएगी। तो अब जब हम ब्राह्मण बने, एक ही बाबा संसार है, तो बुद्धि और जाएगी कहाँ। तो सहज योगी स्वतः योगी नेचुरल हो जाएंगे ना, वह मेहनत करनी पड़ेगी। अगर दूसरा कोई है तो मेहनत करनी पड़ती है कि यहाँ बुद्धि ना जाए वहाँ जाए, लेकिन एक बाप ही सब कुछ है, फिर बुद्धि कहाँ जाएगी। तो अगर हमारी नेचुरल योगी अवस्था नहीं रहती है ना, मेहनत से योगी अवस्था बनती है, तो उसका कारण क्या है? ब्राह्मण जीवन का जो वायदा है, ब्राह्मण जन्म का जो बाबा से हमने प्रॉमिस किया है, उसको नहीं निभा रहे हैं कि बाबा ही मेरा संसार है। जब जा ही नहीं सकती तो अभ्यास क्या करेंगे, है ना। जब बुद्धि कहीं जाएगी नहीं तो फिर रूहानियत की अवस्था तो नेचुरल हो जाएगी, तो अभ्यास या पुरुषार्थ किस बात का। अभ्यास में भी अंतर होता है, एक है स्वतः अभ्यास है ही है, और दूसरा होता है मेहनत वाला अभ्यास। तो स्वराज अधिकारी बच्चों का सहज अभ्यासी बनना, यही निशानी है सहज योगी स्वतः योगी की। उन्हों के चेहरे की चमक अलौकिक होती है, जो चेहरा देखते ही अन्य आत्माएं अनुभव करती हैं क्या कि ये श्रेष्ठ प्राप्ति स्वरूप सहज योगी है।
उनके चेहरे से मेहनत नहीं दिखाई देती, प्राप्ति दिखाई देती है कि इनका योग बहुत सहज है और इनकी प्राप्ति बहुत श्रेष्ठ है। उनके चेहरे पर मेहनत की झलक नहीं होती। ये योगी है, तपस्वी है, त्यागी है, इन्होंने बहुत पुरुषार्थ किया है, ये वाली झलक नहीं होती। झलक क्या होती है? इनका योग तो बहुत सहज है और इनकी प्राप्ति बहुत श्रेष्ठ है। जैसे स्थूल धन व स्थूल पद के प्राप्ति की चमक चेहरे से मालूम होती है कि कि ये साहूकार कुल का व ऊंच पद अधिकारी है। उनके चेहरे में कितना नशा होता है। ऐसे ये श्रेष्ठ प्राप्ति, श्रेष्ठ राज्य अधिकार अर्थात श्रेष्ठ पद की प्राप्ति का नशा व चमक चेहरे से दिखाई देती है। दूर से ही अनुभव करते हैं कि उन्होंने कुछ पाया है, कुछ लगाया है, गवाया है, त्याग किया है, ये नहीं, इन्होंने कुछ पाया है। प्राप्ति स्वरूप आत्माएं हैं। ऐसे ही सभी राज्य अधिकारी बच्चों के चमकते हुए चेहरे दिखाई दे, मेहनत के चिन्ह नहीं दिखाई दे। कोई कोई बच्चों के चेहरे को देख ये भी कहते हैं कि ऊंची मंजिल है, लेकिन त्याग भी बहुत ऊंचा किया है। तो उनके चेहरे से भासना किसकी आती? प्राप्ति की नहीं, त्याग की। त्याग से जो भाग्य मिला वो भाग्य नहीं दिखाई देता, त्याग की मेहनत के निशान दिखाई देते। त्याग दिखाई देता है, भाग्य नहीं। भाग्य नहीं दिखाई देगा उनके चेहरे से। या ये कहेंगे कि मेहनत बहुत अच्छी कर रहे हैं, मोहब्बत नहीं, मेहनत दिखाई देती है। बाप दादा यही देखना चाहते हैं कि हर एक बच्चे के चेहरे से सहज योगी की चमक दिखाई दे, श्रेष्ठ प्राप्ति के नशे की चमक दिखाई दे, क्योंकि प्राप्तियों के भंडार बाप के बच्चे हैं। मेहनत कराने वाले बाप के बच्चे नहीं हैं, प्राप्ति के भंडार बाप के बच्चे हैं हम।
संगम युग की प्राप्तियों के वरदानी समय के अधिकारी हो। निरंतर योग कैसे लगावें व निरंतर अनुभव कर कर भंडार की अनुभूति कैसे करें, अब तक भी इस मेहनत में ही समय नहीं गवाओ, लेकिन प्राप्ति स्वरूप के भाग्य को सहज अनुभव करो। समाप्ति का समय समीप आ रहा है। अब तक किसी न किसी बात की मेहनत में लगे रहेंगे तो प्राप्ति का समय तो समाप्त हो जाएगा और बहुत काल की प्राप्ति स्वरूप आत्माएं ही सूर्यवंशी पद पाएंगी। बहुत काल की मेहनत स्वरूप आत्माएं कहाँ चली जाएंगी? चंद्रवंशी बन जाएंगी। फिर प्राप्ति स्वरूप का अनुभव कब करेंगे? संगम युग को ब्राह्मण आत्माओं को वरदान है सर्व प्राप्ति भव, सदा पुरुषार्थी भव का वरदान नहीं है, है ना? गायन क्या है? अप्राप्त नहीं कोई वस्तु या शक्ति ब्राह्मणों के खजाने में। तो सर्व प्राप्ति भव का वरदान है बच्चों को। लेकिन ये वरदान फलीभूत कब होगा? जब ब्राह्मण जन्म का वायदा पूरा करेंगे। मेरा तो एक बाबा दूसरा न कर वही, तब सहज योगी निरंतर योगी बनेंगे, तभी सर्व प्राप्ति स्वरूप बन सकेंगे। तो बाबा कहते सदा पुरुषार्थी भव का हमारा वरदान नहीं है, प्राप्ति भव का वरदान है। प्राप्ति भव की वरदानी आत्मा कभी भी अलबेलेपन में नहीं आ सकती, इसलिए उनको मेहनत नहीं करनी पड़ती। तो समझा क्या बनना है, है ना? बाबा ने अलौकिक राज्य दरबार का समाचार भी सुना दिया और बाबा ने लक्ष्य भी दिया कि हम बच्चे जो स्वराज अधिकारी बच्चे हैं, जो सदा प्राप्ति भव के वरदान के अधिकारी बच्चे हैं, संगम युग के श्रेष्ठ वरदानी समय के अधिकार के प्राप्ति स्वरूप बच्चे हैं, ऐसे बच्चों के चेहरे से सदा प्राप्ति स्वरूप की झलक दिखाई दे।
राज्यसभा में राज अधिकारी बनने की विशेषता क्या है, ये स्पष्ट हुआ ना? राज्य अधिकारी तो हो, वह भी सोच रहे हो कि है व नहीं है। जब विधाता के बच्चे वरदाता के बच्चे बन गए, राजा अर्थात विधाता देने वाला, अप्राप्ति कुछ नहीं तो लेंगे क्या, है ना? जब प्राप्ति स्वरूप हो जाएंगे तो मांगने का स्वरूप आप ही खत्म हो जाएगा। राजा माना देने वाले बन जाएंगे, मांगने वाले नहीं। तो समझा, नए नए बच्चों को इस अनुभव में रहना है कि हम देने वाले हैं। युद्ध में ही समय नहीं गंवाना है। अगर युद्ध में ही समय गंवाया तो अंतमति भी युद्ध में ही रहेंगे ना। बाबा ने कहा ना, अभ्यासी स्वरूप नहीं, निरंतर योगी स्वरूप, युद्ध में नहीं कि अभी अभी याद, अभी अभी फरियाद, उस स्वरूप में नहीं। तो बाबा कहते हैं अगर युद्ध में ही समय गंवाया तो अंतमति भी युद्ध में ही रहेंगे। फिर क्या बनना पड़ेगा? चंद्रवंशी में जाएंगे व सूर्यवंशी में? तो चंद्रवंशी की निशानी क्या दिखाते हैं? धनुष और तीर, है ना। तो यदि अंत तक युद्ध की अवस्था में रहेंगे तो चंद्रवंशी बनना है क्या? बाबा कहते हैं युद्ध वाला तो चंद्रवंश में चला जाएगा। चल रहे हैं, कर रहे हैं, हो ही जाएंगे, पहुंच ही जाएंगे। अभी तक ऐसा लक्ष्य नहीं रखो। अब नहीं तो कब नहीं, बनना है तो अब, पाना है तो अब। ऐसे उमंग उत्साह वाले ही समय पर अपनी संपूर्ण मंजिल को पा सकेंगे ना। कल कल नहीं करना है, अभी मुझे अभी बनना है। ऐसे वाले समय पर बन जाएंगे। और जो कल कल करेंगे समय आगे निकल जाएगा, फिर समय टीचर बनेगा उनका। और जो आज करने का लक्ष्य रखेंगे वो ड्रामा प्रमाण समय पर मंजिल पर पहुंच जाएंगे। त्रेता में राम सीता बनने के लिए तो कोई भी तैयार नहीं है, है ना। हाथ तो सभी उठाते हैं कि हमें लक्ष्मी नारायण बनना है। जब सतयुग सूर्यवंश में आना है तो सूर्यवंश अर्थात सदा मास्टर विधाता। और विधाता का अर्थ बाबा ने क्या बताया? राजा अर्थात विधाता देने वाला।
तो सूर्यवंश अर्थात सदा मास्टर विधाता और वरदाता, लेने की इच्छा वाला नहीं। मदद मिल जाए, ये हो जाए तो बहुत अच्छा हो, पुरुषार्थ में अच्छा नंबर ले लेंगे, नहीं। मदद मांगने वाले नहीं, देने वाले बनना है। सहयोग मांगने वाले नहीं, सहयोग देने वाले बनना है। मदद मिल रही है, सब हो रहा है, बाबा मिल गया, अभी और क्या मदद मिलेगी, है ना। इसको कहते हैं स्वराज अधिकारी बच्चे। आगे बढ़ना है या पीछे आए हैं तो पीछे ही रहना है? हाँ बाबा नए बच्चों को पूछ रहे हैं, आगे बढ़ना है ना, या समझते पीछे आए हैं तो हम आगे कैसे बढ़ेंगे, पीछे ही रहेंगे? नहीं, बाबा कहते हैं आगे जाने का सहज रास्ता है, सहज योगी स्वतः योगी बनो। और वो कैसे बनेंगे? जब ब्राह्मण जन्म का पहला वायदा पूरा करेंगे। बाबा ही मेरा संसार है, मेरा तो एक शिव बाबा दूसरा न कोई। बोलो भाई सभी आज तो वायदा कर लो, मेरा तो एक शिव बाबा दूसरा न कोई। बाकी तन भी तेरा, मन भी तेरा, धन भी तेरा, संबंध भी तेरे, एक तू मेरा, है ना। तो बाबा कहते हैं कि ऐसा आगे जाने का सहज रास्ता है, सहज योगी स्वतः योगी बनो। बहुत सहज है। जब है ही एक बाप, दूसरा कोई है ही नहीं, तो जाएंगे कहाँ? प्राप्ति ही प्राप्ति है, फिर मेहनत क्यों लगेगी? तो प्राप्ति के समय का लाभ उठाओ। भगवान स्वयं तुम्हारा हो गया और बाबा माना सर्व संबंध सर्व प्राप्तियां जिससे है। तो समय का लाभ है, समय की बलिहारी है कि सर्व प्राप्तियों की खान स्वयं हमारी हो गई। तो बाबा को संसार बनाकर प्राप्तियों के समय का लाभ उठाओ, सर्व प्राप्ति स्वरूप बनो। समझा? बाप दादा तो यही चाहते हैं कि एक एक बच्चा, चाहे लास्ट आने वाला, चाहे स्थापना के आदि में आने वाला, हर एक बच्चा नंबर वन बने। बाबा को ऐसा नहीं है कि आदि में आने वाले ही आगे जाए। बाबा को तो अपने लास्ट बच्चे के प्रति भी, लास्ट में आने वाले बच्चे के प्रति भी यही शुभ आस है कि ये नंबर वन बने। राजा बनना न कि प्रजा। अच्छा, आज महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश के ग्रुप को बाबा देख रहे हैं। देखो, महाशब्द कितना अच्छा है। महाराष्ट्र स्थान भी महाशब्द का है और बनना भी महान है। महान तो बन गए ना, क्योंकि बाप के बने माना महान बने। महान आत्माएँ हो। ब्राह्मण अर्थात महान। हर कर्म महान, हर बोल महान, हर संकल्प महान है। महान कौन कहलाएगा? जिसका हर कर्म, हर बोल, हर संकल्प महान है। अलौकिक हो गए ना? तो महाराष्ट्र वाले सदा ही स्मृति स्वरूप बनो कि महान है। ब्राह्मण अर्थात महान चोटी है ना? चोटी का स्थान भी सबसे ऊँचा है। ऊँचे ते ऊँचे बाप के हैं। सबसे श्रेष्ठ ऊँचे संकल्प, बोल और कर्म के अधिकारी हैं तो है ही महान। मध्य प्रदेश। बाबा देखो कैसे अपने हर एक बच्चे को, चाहे स्थान के रूप से, चाहे स्थिति के रूप से, हर एक की केवल विशेषता का ही गायन करते हैं। तो मध्य प्रदेश सदा मध्याजी भव के नशे में रहने वाले। मन मना भव के साथ मध्याजी भव। मध्याजी भव क्यों? ब्रह्मा, विष्णु, शंकर के चित्र में मध्य में है विष्णु। तो मध्याजी भव माना बाबा को याद करेंगे तो ऐसे बनेंगे विष्णु स्वरूप। तो बाबा कहते मन मना भव के साथ मध्याजी भव का भी वरदान है। तो अपना स्वर्ग का स्वरूप इसको कहते हैं मध्याजी भव। तो अपने श्रेष्ठ प्राप्ति के नशे में रहने वाले कि हम क्या बनने वाले हैं, इसी नशे में रहने वाले अर्थात मध्याजी भव के मंत्र के स्वरूप में स्थित होने वाले। तो दोनों ही अपनी अपनी विशेषता से महान है। समझा कौन हो? जब से पहला पाठ शुरू किया, वो भी यही किया कि मैं कौन।
बाप भी वही बात याद दिलाते हैं। इसी पर मनन करना। शब्द एक ही है कि मैं कौन, लेकिन इसके उत्तर कितने हैं। लिस्ट निकालना, मैं कौन। आज होमवर्क करना ये एक ही प्रश्न, मैं कौन, लेकिन उसके कितने सारे उत्तर। और जैसे जैसे आत्मा का तीसरा नेत्र खुल जाता है तो उसको पूरी स्मृति आ जाती है, मैं कौन। तो पूरी लिस्ट बनाना, मैं कौन। अच्छा, अव्यक्त बाप दादा की डबल विदेशी भाई बहनों की मुलाकात है। तो बाबा कहते अव्यक्त बाप दादा से डबल विदेशी भाई बहनों की मुलाकात में बाबा ने जो महावाक्य उच्चारे वो भी सुनेंगे। डबल विदेशी अर्थात सदा अपने स्वस्वरूप, स्वदेश, स्वराज्य की स्मृति में रहने वाले। ये तो विदेश है ना, जो निजी स्वरूप है, ओरिजिनल, कि तो फॉरेन है। जो निजी स्वरूप है, निजी देश है, निजी राज्य है, उसकी स्मृति में रहने वाले। डबल विदेशियों को विशेष कौन सी सेवा करनी है? अभी साइलेंस की शक्ति का अनुभव विशेष रूप से आत्माओं को कराना, ये भी विशेष सेवा है। जैसे साइंस की पावर नामी ग्रामी है ना, बच्चे बच्चे को मालूम है कि साइंस क्या है। ऐसे साइलेंस पावर साइंस से भी ऊंची है। कोई भी चीज़, पंखा चलता है, बिजली जल, लाइट जलती है, तो जानते हैं इसके पीछे साइंस की पावर है। ऐसे ही साइलेंस की पावर से कितने कार्य हो सकते हैं। वृत्तियाँ, दृष्टियाँ बदलना, वायुमंडल बदलना, अनेक आत्माओं को रूहानियत की राह दिखाना, ये सारे कर्तव्य साइलेंस पावर से हो सकते हैं। लेकिन जैसे बिजली जले, पंखा चले, उसके लिए साइंस की पावर की इंटेंसिटी चाहिए। ऐसे ही विश्व परिवर्तन के इस कार्य को प्रत्यक्ष करने के लिए साइलेंस की पावर की इंटेंसिटी चाहिए। जब स्वयं में वो साइलेंस पावर की धारणा होगी तभी जाकर ये कमाल दिखाई देगी। तो बाबा कहते हैं ऐसी साइलेंस पावर के अधिकारी बन, उस पावर के प्रत्यक्ष प्रमाण से साइलेंस पावर को नामी ग्रामी बनाना है।
वो दिन भी आना है। साइलेंस के पावर की प्रत्यक्षता अर्थात बाप की प्रत्यक्षता। जैसे साइंस प्रत्यक्ष प्रूफ दिखा रही है, वैसे साइलेंस पावर का प्रैक्टिकल प्रूफ है आप सबका जीवन। हमारे जीवन में वैसे और कोई पावर नहीं है, लेकिन हमारे जीवन की श्रेष्ठता साइलेंस पावर के आधार से है। जब इतने सब प्रैक्टिकल प्रूफ दिखाई देंगे तो ना चाहते हुए सभी की नज़र में सहज आ जाएंगे। जैसे ये पीस का कार्य किया ना, मिलियन मिनट्स ऑफ पीस का प्रोग्राम था, इसको स्टेज पर प्रैक्टिकल में दिखाया, ऐसे ही चलते फिरते पीस के मॉडल्स दिखाई दे तो साइंस वालों की भी नज़र साइलेंस वालों के ऊपर अवश्य आएगी। समझा? साइंस की इन्वेंशन विदेश में ज़्यादा होती है, तो साइलेंस की पावर का आवाज़ भी वहाँ से सहज फैलेगा। सेवा का लक्ष्य तो है ही, सभी को उमंग उत्साह भी है, सेवा के बिना रह नहीं सकते। जैसे भोजन के बिना रह नहीं सकते, ऐसे सेवा के बिना भी रह नहीं सकते। इसलिए बाप दादा खुश हैं। ब्राह्मण जीवन जैसे भोजन शरीर में ताकत भरता है ना, ऐसे ब्राह्मण जीवन में ताकत भरने वाली है सेवा, है ना। जैसे एनर्जी आ जाती है भोजन खाने से शरीर में, ऐसे सेवा से ब्राह्मण जीवन में उमंग उत्साह आता है। इसलिए जैसे मनुष्य को भोजन पर अटेंशन रहता है, ऐसे हम ब्राह्मण बच्चों को सेवा पर अटेंशन होता है। उनको भोजन ना खाएं तो कमज़ोरी लगती है, हम सेवा ना करें तो हमें लगता है थोड़ी सेवा करें तो ताकत आएगी। अच्छा, पार्टियों से अव्यक्त बाप दादा की मुलाकात के महावाक्य। स्वदर्शन चक्रधारी श्रेष्ठ आत्माएं बन गए ऐसे अनुभव करते हो? स्व का दर्शन हो गया ना? अपने आप को जानना अर्थात स्व का दर्शन होना, और चक्र का ज्ञान जानना अर्थात स्वदर्शन चक्रधारी बनना। तो स्व का भी दर्शन किया और चक्र का भी दर्शन किया। जब स्वदर्शन चक्रधारी बनते हैं तो और सब चक्कर समाप्त हो जाते हैं। देह भान का चक्र, संबंध का चक्र, समस्याओं का चक्र।
माया के कितने चक्र हैं। देहभान के चक्कर में माया घुमाती रहती है। संबंधों का चक्कर, समस्याओं का चक्कर। लेकिन जब स्व को जान लिया और चक्र को जान लिया तो माया के सारे चक्कर खत्म हो जाते। लेकिन स्वदर्शन चक्रधारी बनने से ये सब चक्कर समाप्त हो जाते हैं, सब चक्रों से निकल जाते हैं, नहीं तो जाल में फंस जाते हैं। तो पहले फंसे हुए थे, अब निकल गए। तिरसठ जन्म तो अनेक चक्रों में फंसते रहे और इस समय इन चक्रों से निकल आए हैं तो फिर से फंसना नहीं है। अनुभव करके देख लिया ना, अनेक चक्रों में फंसने से सब कुछ गंवा दिया और स्वदर्शन चक्रधारी बनने से बाप मिला तो सब कुछ मिला। तो सदा स्वदर्शन चक्रधारी बन मायाजीत बनो। बुद्धि को, मन को, देह, देह के संबंध, दुनिया की बातों में उलझाएंगे तो उन चक्रों में फंसेंगे। और मन बुद्धि को स्वचिंतन, अपने चौरासी जन्मों के चक्र के चिंतन में, बाबा के चिंतन में लगाएंगे तो बाकी सब चक्रों से मुक्त हो स्वदर्शन चक्रधारी बन जाएंगे। तो बाबा कहते कि अनेक चक्रों में फंसने से सब कुछ गंवा दिया और स्वदर्शन चक्रधारी बनने से बाप मिला तो सब कुछ मिला। तो सदा स्वदर्शन चक्रधारी बन, मायाजीत बन आगे बढ़ते चलो। इससे सदा हल्के रहेंगे, किसी भी प्रकार का बोझ अनुभव नहीं होगा। एक चक्र बोझ अनुभव कराने वाला है, दूसरा चक्र हल्का बनाने वाला है। उसमें भी मन बुद्धि की ही कमाल है, इसमें भी मन बुद्धि की कमाल है। मन बुद्धि को देहे, देह के संबंध समस्याओं के चक्र में लगाएंगे तो बोझिल हो जाएंगे। कहते ना स्ट्रेस हो रहा है। और यही मन बुद्धि स्वचिंतन, परमात्मा चिंतन, अपने आदि अनादि स्वरूप के चिंतन में लगेगी तो हल्के हो जाएंगे। बोझ ही नीचे ले आता है और हल्का होने से ऊंचे उड़ते रहेंगे। तो उड़ने वाले हो ना, कमज़ोर तो नहीं हो। अगर एक भी पंख कमज़ोर होगा तो नीचे ले आएगा।
उड़ने नहीं देगा। इसलिए कौन से पंख है हमारे पास? ज्ञान और योग के दो पंख है ना। तो ज्ञान में भी कमजोरी नहीं और योग में भी नहीं। बुद्धि का योग भी एक बाबा के साथ और ज्ञान की भी स्पष्टता। जब ये दोनों पंख मजबूत होंगे तो उड़ेंगे। दोनों ही पंख मजबूत हों तो स्वतः उड़ते रहेंगे। स्वदर्शन चक्रधारी बनना अर्थात उड़ती कला में जाना। अच्छा, राजयोगी श्रेष्ठ योगी आत्माएं होना, साधारण जीवन से सहज योगी राजयोगी बन गए। ऐसी श्रेष्ठ योगी आत्माएं सदा ही अतीन्द्रिय सुख के झूले में झूलती हैं। हठ योगी हठ योग द्वारा शरीर को ऊंचा उठा उठाते हैं, लेविटेशन करते हैं ना, शरीर को ऊंचा उठाते हैं हठ योग से और उड़ने का अभ्यास करते हैं। लेकिन वास्तव में आप राजयोगी ऊंची स्थिति का अनुभव करते हो। उड़ना है पर शरीर से नहीं, मन से। शरीर से उड़ने के लिए हठ योग की क्या ज़रूरत है, एरोप्लेन में भी उड़ सकते हैं। पर एरोप्लेन में उड़ते भी तो स्ट्रेस होता है ना आजकल। तो उड़ना है तो स्थिति से उड़ना है, और वो उड़ना बाबा हमें सिखाते हैं, है ना। राजयोग की उड़ान ज्ञान योग के पंखों के आधार से। इसको ही कॉपी करके वो शरीर को ऊंचा उठाते हैं, लेकिन आप कहाँ भी रहते ऊंची स्थिति में रहते हो। इसलिए कहते योगी ऊंचा रहते हैं, है ना। योगियों को पहाड़ों पर दिखाते हैं, वो तो स्थूल पहाड़ पर चले जाते हैं, लेकिन बाबा कहते योगी बनना माना ऊंची स्थिति में स्थित होना। तो मन की स्थिति का स्थान ऊंचा है क्योंकि डबल लाइट बन गए हो। वैसे भी फरिश्तों के लिए कहा जाता है कि फरिश्तों के पांव धरती पर नहीं आते। फरिश्ता अर्थात जिसका बुद्धि रूपी पांव धरती पर ना हो, धरती माना देह भान में ना हो, देह भान से सदा ऊंचे, ऐसे फरिश्ते अर्थात राजयोगी बन गए। अभी इस पुरानी दुनिया से कोई लगाव नहीं, क्योंकि ज्ञान मिल गया मैं कौन हूँ।
ज्ञान मिल गया कि ये तो अंतिम चौरासीवा शरीर संबंध है, ये ड्रामा की एक सेकंड न मिले दूसरे से, इसलिए बुद्धि कहीं भी अटकती चटकती नहीं है। मैं कौन हूँ इस समझ के आधार से बुद्धि, बुद्धि का पाँव कभी भी देहभान की धरती पर नहीं आता, फरिश्तों की तरह उड़ते रहते हैं। सेवा करना अलग चीज़ है, लेकिन लगाव ना हो। जैसे फरिश्ता भी आता है, सेवा करता है और चला जाता है, ऐसे ही हम भी देह देह के संबंध चारों तरफ अनेक आत्माओं की प्रकृति की सेवा करें, लेकिन ज्ञान योग के पंख के आधार से स्थिति ऊंची, लगाव में नहीं आते, बंधन में नहीं आते। योगी बनना अर्थात बाप और मैं, तीसरा न कोई। तो सदा इसी स्मृति में रहो कि हम राजयोगी सदा फरिश्ता हैं। इस स्मृति से सदा आगे बढ़ते रहेंगे। राजयोगी सदा बेहद के मालिक है, हद के मालिक नहीं, हद से निकल गए ना। भविष्य का राज्य हमारा, घर हमारा, बाप हमारा, बेहद के मालिक, हद के नहीं। वस्तुओं, व्यक्ति, वैभव के मालिक बने का और नशा नहीं है, बेहद के मालिक है। सारा विश्व हमारा, ब्रह्मांड हमारा, स्वयं भगवान मेरा। बेहद का अधिकार मिल गया, इसी खुशी में रहो। जैसे बेहद का बाप वैसे बेहद की खुशी में रहो, नशे में रहो। अच्छा, विदाई के समय बाबा के महावाक्य। सभी अमृत वेले के वरदानी बच्चों को वरदाता बाप की सुनहरी याद प्यार स्वीकार हो। साथ साथ सुनहरी दुनिया बनाने की सेवा के सदा प्लान मनन करने वाले और सदा सेवा में दिल व जान सिक व प्रेम से तन मन धन से सहयोगी आत्माएं, सभी को बाप दादा गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग कर रहे हैं। और सदा डायमंड पन, इस डायमंड युग की विशेषता को वरदान और वर्षे में लेकर स्वयं भी सुनहरी स्थिति में स्थित रहेंगे और औरों को भी ऐसे ही अनुभव कराते रहेंगे। तो चारों ओर के डबल हीरो बच्चों को डायमंड मॉर्निंग। अच्छा, चारों ओर के सर्व प्राप्ति स्वरूप श्रेष्ठ आत्माओं को, सर्व अलौकिक राज्य सभा अधिकारी महान आत्माओं को, सदा रूहानियत की चमक धारण करने वाली विशेष आत्माओं को सदा स्वतः योगी, सहज योगी, ऊंचे ते ऊंची आत्माओं को ऊंचे ते ऊंचे बाप दादा का स्नेह संपन्न याद प्यार स्वीकार हो। ऐसे मीठे बाबा को भी हम बच्चों का याद प्यार, गुड मॉर्निंग और नमस्ते। ओम शांति। वरदान है आज रहम दिल की भावना द्वारा अपकारी पर भी उपकार करने वाले शुभ चिंतक भव। बाबा कहते कैसी भी कोई आत्मा, चाहे सतोगुणी चाहे तमोगुणी, वो संपर्क में आए, लेकिन सभी के प्रति शुभ चिंतक, अर्थात अपकारी पर भी उपकार करने वाले। हम उपकारी आत्माएं हैं। कोई अपकारी है वो उसका संस्कार है। किसी के संस्कार को देखकर हम अपना संस्कार बदलने वाले नहीं हैं। हम स्वमानधारी, अपने स्वमान के आधार से कर्म करने वाली परोपकारी आत्माएं हैं। कभी किसी आत्मा के प्रति घृणा दृष्टि ना हो, क्योंकि जानते हो ये अज्ञान के वशीभूत है, बेसमझ है। बेसमझ को देखकर बेसमझ नहीं बनना है, वो तो अज्ञान के वशीभूत है, लेकिन हमें तो ज्ञान की स्मृति है ना, तो हम अपने ज्ञान स्वरूप के आधार से सदा देने वाले बने। विधाता के बच्चे हैं ना, मास्टर विधाता, उनके ऊपर रहम व स्नेह आए, घृणा नहीं। शुभ चिंतक आत्मा ऐसा नहीं सोचेगी कि इसने ऐसा क्यों किया, लेकिन इस आत्मा का कल्याण कैसे हो, यही है शुभ चिंतक स्टेज। स्लोगन है, तपस्या के बल से असंभव को संभव कर कर सफलता मूर्त बनो। आज बाबा ने साइलेंस की पावर की बात की ना। बाबा सर्व गुणों, सर्व ज्ञान और सर्व शक्तियों के सागर हैं। हम बाबा के साथ योगयुक्त हैं, तपस्या में हैं, तो हम भी कैसे बन गए सर्व गुणों सर्व शक्तियों के अधिकारी।
ऐसी तपस्या स्वरूप आत्मा असंभव को भी संभव कर देती है, क्योंकि असंभव चीज, असंभव परिस्थिति कमजोर मन की रचना है। और जब हमारा कनेक्शन सर्वशक्तिवान से, तो उस असंभव को संभव बना देते हैं। यही सफलता मूर्त आत्मा की निशानी है। तो तपस्या के बल से असंभव को संभव कर सफलता मूर्त बनो। ओम शांति।